यह बात उन दिनों की है जब बुद्धा मर्बन में अपना समय व्यतीत कर रहे थे। इस समय तक बुद्ध की प्रसिद्ध दूर दूर तक फैल चुकी थी। बहुत दूर दूर से लोग अपनी चिंताओं और परेशानियों का समाधान लेने बुद्ध के पास आते थे। ऐस प्रवचन स्थल के पास पहुँच गए तो बुद्ध ने एक नजर उन पर डाली और इशारे से बैठने के लिए कहा। जब प्रवचन समाप्त हो गए और सभी लोग वहां से चले गए तो बुद्ध ने उस व्यक्ति को अपने पास बुलाया और बैठने के लिए कहा। व के बाद बुद्ध ने उस व्यक्ति से आने का कारण पूछा, तो इस पर व्यक्ति ने कहा, तथागत, मैं दो दिन की लंबी यात्रा करके अपने पुत्र को आप से मिलवाने लाया हूँ, यह मेरा एकलोता पुत्र है, और यह हर समय ठका ठका रहता है, ऐसा लगता है, जैसे इसके अंदर कोई जान ही ना हो, इसका स्वभाव भी काफी चिड़-चिड़ा सा हो गया है, अगर हम इससे कुछ भी कहते हैं, तो यह हमारी छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा हो जाता है, इसके देखने की क्षमता भी उम्र से पहले ही कमजोर हो गई है, और इसके बाल भी सफेद पढ़ने लगे हैं, इतनी कम उम्र में, इतनी बड़ी उम्र का लगना, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, तथागत मैं अपने पुत्र के स्वास्थि को लेकर बहुत चिंतित हूँ, जब मैं अपने पुत्र को वेद जी के पास लेकर गया, तो उन्होंने कुछ औशद ही दी, और कहा, अपने पुत्र को तनाव कम लेने के लिए कहो, वह अपने दिमाग में बहुत अधिक तनाव लेता है, इसलिए उसकी ऐसी हालत हो गई है, लेकिन मैंने उसको बहुत समझाने के बाद भी तनाव का मतलब समझ नहीं आया मुझे नहीं पता कि तनाव होता क्या है यह किन कारणों से आता है और उसे कैसे अपने पुत्र के दिमाग से निकालू लेकिन मुझे सबसे पहले तो यह समझना है कि तनाव होता क्या है इसी लिए तथागत में आपके पास आया हूँ कृपया आप मेरी समस्या का समाधान कीजिए यह सुन के बुद्ध उसके पुत्र को बड़े ध्यान से देखते हैं उसके चेहरे को देखते हैं उसकी आँखों को देखते हैं और फिर उसके हाथों की नब्ज को भी देखते हैं यह सारी विधी करने के पश्चात बुद्ध उस व्यक्ती से कहते हैं कि तनाव लेना तो कोई नहीं चाहता लेकिन फिर भी यह तनाव लोगों के दिमाग को दीमक की तरह पकड़ लेता है और व्यक्ती जान भी नहीं पाता है कि वह तनाव में जी रहा है लेकिन अगर व्यक्ती तनाव के कारणों को अच्छे से समझ लेता है और तनाव के बारे में कोई ऐसा पैमाना बना लेता है जिससे वह जान सके कि वह कितने तनाव में है, तो वह इस समस्या का समाधान भी खोज सकता है। सबसे पहले तो तुम यह समझो कि तनाव होता क्या है? जब भी कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा होता है, लेकिन उसका मन कहीं दूर भटक रहा होता है, कल्पनाओं में होता है, तो उसके शरीर और मन के बीच एक दूरी पैदा हो जाती है. यह दूरी जितनी अधिक होगी, व्य व्यक्ति चुस्ती और प्रसन्नता से क्यों भर जाता है? जबकि उसने तो अपने शरीर को ठका है, लेकिन समझने वाली बात यह है, कि खेलते समय मन और शरीर एक साथ पूरी तरह से उस खेल में केंद्रित होते हैं, जिससे शरीर और मन के बीच दूरी पैदा नहीं होती, और कोई तनाव पैदा नहीं होता, और अगर दिमाग में कोई तनाव था, तो वह भी दूर हो जाता है, लेकिन इसके विपरीत, जब हम कोई ऐसा काम करते हैं, जो हमें पसंद नहीं है, तो हमारा शरीर तो उस काम को कर रहा होता है, लेकिन हमारा मन कहीं दूर कल्पनाओं म भटक रहा होता है, जिससे शरीर और मन के बीच एक दूरी पैदा हो गई और तनाव ने जन्म ले लिया। इसलिए व्यक्ति को एक समय पर सिर्फ एक ही काम करना चाहिए और अपने तन और मन की सारी शक्ती उसी एक काम पर लगा देनी चाहिए जिससे व्यक्ति के अंदर तनाव पैदा ही ना हो। इसके बाद बुद्ध ने कहा, तनाव पैदा होने के मुख्य आठ कारण होते हैं और जिसने इन कारणों को समझ लिया, वह जीवन भर तनाव मुक्त रह सकता है. मुख्य कारणों में सबसे पहला कारण है अति महत्वा कांक्षी होना. महत्वा कांख्शी होना अच्छी बात है लेकिन क्या कभी आपने इस बात पर ध्यान दिया है कि इनसान के लक्ष कभी पूरे ही नहीं होते हैं उसका एक लक्ष पूरा हुआ नहीं कि वह दूसरे की तरफ भागने लगता है दूसरा पूरा हुआ तो तीसरे की तरफ और इस तरीके से वह अपने लक्षों को पाने के लिए जिन्दगी भर गोल-गोल घूमता रहता है इसलिए जो व्यक्ति अति महत्वा कांग्शी होता है जिसने बड़े-बड़े लक्ष्य बनाए होते हैं वह वर्तमान में कभी रह नहीं पाता है उसका मन सदैव भविश्य की योजनाएं बनाने में ही व्यस्त रहता है उसका शरीर तो वर्तमान में रहता है लेकिन मन भविश्य में ही रहता है जिससे मन और शरीर के बीच दूरी पैदा हो जाती है और वह तनाव भरी जिन्दगी जीने लगता है बुद्ध के मुह से यह बात सुनके उस लड़के ने कहा बुद्ध तो फिर इसका मतलब है कि हमें लक्ष नहीं बनाना चाहिए क्योंकि लक्ष बनाना भी तो महत्वा कांक्शा ही है इस पर बुद्ध ने कहा जीवन में लक्ष बनाना कोई गलत बात नहीं है लेकिन समस्या तब उत्पन्न होती है जब वह अपना पूरा ध्यान उस लक्ष से मिलने वाले परिणाम पर ही लगा देते हैं और उसके परिणाम की चिंता करते रहते हैं व्यक्ति को वर्तमान में जीना आना चाहिए आप लक्ष बनाईए और उस लक्ष की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत करिए लेकिन साथ ही साथ आपको इस बात का भी ध्यान होना चाहिए कि आप अभी वर्तमान में जी रहे हैं और वर्तमान ही सत्य है बुद्ध ने आगे कहा तनाव का दूसरा सबसे बड़ा कारण है इरश्या करना है जब व्यक्ति इरश्या और जलन से भर जाता है तो उसका मन अंदर से सड़ने लगता है इरश्या एक आंतरिक घाव है आंतरिक घाव यानि मन का घाव व्यक्ति के शरीर का घाव तो भर सकता है लेकिन मन का घाव कभी नहीं भर सकता इसलिए व्यक्ति को दूसरे की खुशी और तरक्की से कभी इरश्या नहीं करनी चाहिए क्योंकि इरश्या तनाव का कारण है इसके बाद बुद्ध ने तनाव का तीसरा कारण बताते हुए कहा कि आरुशि पूर्ण काम ना करना इससे भी मन में तनाव पैदा होता है जो काम करना हमें पसंद ही नहीं है जिस काम में हमारी रुची ही नहीं है उस काम में हमारा मन लग ही नहीं पाएगा हमारा शरीर तो वही बैठा रहेगा लेकिन हमारा मन कलपनाओं की उड़ान भरेगा जिससे शरीर और मन के बीच दूरी पैदा हो जाती है और व्यक्ति तनाव ग्रस्थ हो जाता है इसी लिए इनसान को हमेशा अपनी रुची के अनुसार ही कार्य करना चाहिए अगर व्यक्ति ने यह पता कर लिया कि उसे कौन सा काम करना पसंद है और वह उसी काम को अपने जीवन का लक्ष बना लेता है तो फिर वह काम उसके लिए काम नहीं बलकि एक खेल बन जाता है फिर बुद्ध ने कहा तनाव का चौथा कारण होता है किसी दूसरे से अच्छा रखना बुद्ध ने उस व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए कहा एक पिता होने के नाते तुम्हारी अपने पुत्र से बहुत सी अपेक्षाएं होगी कि तुम्हारा पुत्र एक बहुत ही काम्याब इंसान बने तुम्हारा नाम रोशन करे जैसा तुम चाहते हो उस तरह का जीवन जे तुम्हारी हर बात माने लेकिन क्या आज तक कभी किसी की सारी अपेक्षाएं पूरी हुई है जब भी कोई व्यक्ति किसी दूसरे से कोई अपेक्षा रखने लगता है तो वह अंजाने में अपने लिए तनाव पैदा करने लगता है जरा सोचो कि अगर तुम्हारा बेटा तुम्हारे अनुसार काम नहीं कर रहा है और वह नहीं बन पा रहा है जो तुम उसे बनाना चाहते हो तो निश्चित रूप से तुम्हारे दिमाग को तनाव तुम्हें पकड़ लेगा तुम तनाव से भरा जीवन जीना शुरू कर दोगे और इस तनाव के बस में आकर तुम ऐसा व्यवहार करोगे ऐसी बातें करोगे कि तुम्हारा अपने पुत्र के साथ संबंध और भी खराब होता चला जाएगा इसलिए व्यक्ति को जितना हो सके उतनी कम अपेक्षाएं दूसरों से रखनी चाहिए और अगर पूरी तरह से तनाव मुक्त रहना है तो दूसरों से अपेक्षा रखना ही बंद कर कर दो इसके बाद बुद्ध ने कहा कि शारीरिक कष्ट भी इनसान के तनाव का एक कारण होता है जब व्यक्ति किसी शारीरिक पीडा से गुजर रहा होता है तो उसका पूरा ध्यान अपने उस शारीरिक दर्द पर होता है और वे पूरे दिन बस उसी के बारे में सोचता रहता है जिससे उसका मन दुख के विचारों से भर जाता है और ऐसी स्थिती में व्यक्ती तनाव ग्रस्त रहने लगता है। ये सुनके उस व्यक्ती ने कहा कि हे बुद्ध, शारीरिक दुख तो किसी भी व्यक्ती को हो सकता है। तो फिर क्या हुआ? व्यक्ती जीवन भर तनाव में ही जेगा। इसका जवाब देते हुए बुद्ध ने कहा कि इनसान को यह बात समझनी चाहिए कि हमारा जीवन दुखों का आधार है। जैसे जैसे हमारा जीवन आगे बढ़ता है, इसमें दुख आते हैं, बीमारियां आती हैं और फिर अंत में मृत्यू भी आती है। तो बीमारियां इनसान के जीवन का अभिन्न अंग है, कोई इनसे बच नहीं सकता, बस किसी किसी के जीवन में यह समय से पहले आ जाती है, तो किसी के बाद में आती है। जब इंसान का मन इस बात को अच्छे से समझ लेगा, तो फिर वह अपनी बीमारी के बारे में सोच सोच कर ज्यादा तनाव नहीं लेगा, क्योंकि यह हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है और इसके लिए व्यक्ति को शारिरिक रूप से भी अभ्यास करते रहना चाहिए। अपने जीवन में व्यायाम और स्वस्थ जीवन शैली को भी जगह देनी चाहिए, ताकि उसका शरीर लंबे समय तक निरोगी रहकर सही से काम कर सके। उसके बारे में पूरी जानकारी इकठा नहीं की थी। इंसान को कोई भी काम शुरू करने से पहले उसके अच्छे और बुरे परिणामों के बारे में ठीक से सोच विचार कर लेना चाहिए। इनसान को इस बारे में भी सोच लेना चाहिए कि अगर यह योजना सफल नहीं हुई तो फिर इसके बाद मैं क्या करूँगा इसलिए व्यक्ति को अपनी योजनाओं को ठीक से समझने के लिए पूरा समय देना चाहिए ताकि बाद में उस योजना की वजह से तनाव पैदाना इनसान आलस्य की वजह से आज के काम को कल के लिए टाल देता है और फिर काम को टालना उसकी आदत बन जाती है काम को कल पर टालने वाले व्यक्ति का काम कभी भी समय पर पूरा नहीं हो पाता है और अगर किसी तरह से पूरा हो भी जाता है तो वह उतना अच्छा नहीं हो प बार बार अपनी इस आदत का शिकार बन जाता है और काम को टालते रहता है और फिर जब काम की समय सीमा पास आ जाती है तो वह तनाव से भर कर काम को पूरा करने का प्रयास करता है इसी लिए तनाव मुक्त रहने के लिए व्यक्ति को काम को टालने की आदत छोड़नी पड़ेगी और यह तब ही संभव है जब व्यक्ति काम को समय से पहले खत्म करने का निश्चय करें सबसे आखिरी और सबसे प्रमुक कारण जो तनाव का होता है वह है ज्यादा सोचना लगातार सोचते रहना भी एक बीमारी है और यह उस व्यक्ति में सबसे ज्यादा पाई जाती है जो सिर्फ कल्पनाएं करता है जो अतीत की घटनाओं और भविश्य की बातों के बारे में स इसके लिए जितना हो सके खुद को काम में व्यस्त रखना चाहिए और हर दिन ध्यान का अभ्यास करने को अपने जीवन का हिस्सा बना लेना चाहिए बुद्ध के मुह से यह सारी बातें सुनकर उस व्यक्ति ने हाथ जोड़ कर कहा बुद्ध मेरा पुत्र तो अभी मात्र बीस वर्ष का ही है और इसमें अभी इतनी समझ भी नहीं है कि यह आपकी बताई सारी बातों का एक साथ पालन कर सके आप कृपया करके तनाव मुक्त रहने का कोई आसान सा तरीका बता दे जिससे मेरा बेटा उसका अनुसरण भी कर सके और तनाव मुक्त भी रह सके उस व्यक्ति की यह प्रार्थना सुनके बुद्ध ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया अगर तुम इतनी सारी बातों का पालन नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए एक बहुत ही आसान विधी है तुम्हें एक बार में एक काम को करने पर ध्यान लगाओ जो भी काम कर रहे हो उस समय पर सिर्फ उसी काम को करो सिर्फ उस पर ही अपना पूरा ध्यान लगाओ और अगर तुम्हारा मन इधर उधर भटक जाता है तो जैसे ही तुम्हें याद आए उसे वापस फिर उसी काम में लगा दो ये सबसे आसान और अच्छा तरीका है तनाव मुक्त रहने का जब तुम भोजन करो तो उस समय सिर्फ भोजन ही करो उसके पूरे स्वाद का आनंद लो उसका अनुभव करो जब चलो तब अपना पूरा ध्यान सिर्फ चलने में ही लगा दो इससे तुम्हारा मन और तुम्हारा शरीर दोनों एक जगह पर केंद्रित रहेंगे दोनों के बीच दूरी पैदा नहीं होगी जो की तनाव का मुख्य कारण होती है इसी लिए जहां तक संभव हो सके एक समय पर सिर्फ एक ही काम करने का प्रयास करें वह भी पूरे ध्यान के साथ तो दोस्तों उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा देखने के लिए धन्यवाद